अस्सलाम वालेकुम my beautiful YouTube family. आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ restaurant style white sauce chicken pasta बनाने की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और टेस्टी ये पास्ता बनके तैयार होता है और बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को चिकन पास्ता बहुत पसंद आता है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं, लेकिन मेरी हमारी रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू आए हैं तो Ruby's bakes को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए सबसे पहले हम पास्ता बॉईल कर लेते हैं। हमने ये एक पैन लिया है और इसमें हमने पानी डाला है डेढ़ लीटर। अब इसमें हम डाल देंगे नमक। हमने हाफ टेबल स्पून नमक ऐड कर दिया। अब इसके बाद में हम डाल देंगे to table spoon oil. Gas की फ्लेम को यहाँ पर हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पे हम एक बॉईल आने का वेट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पानी में बॉईल आ गया है। अब इसमें हम डाल देंगे पास्ता। हमने दो कप पास्ता लिया है और अगर हम मेजर करेंगे तो ये तकरीबन चार सौ ग्राम पास्ता है। तो सारा पास्ता हम ट्रांसफ़र कर देंगे और पास्ता बॉईल होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में अच्छे से बॉईल हो जाता है पास्ता। और हमने इसमें टू टेबल स्पून ऑयल का यूज़ किया है, तो इससे क्या होगा, हमारा पास्ता एक दूसरे से बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। जैसा हमें पास्ता चाहिए बिल्कुल परफेक्ट ही अच्छे से बॉईल हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी पास्ते को हम हाई फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे। दूसरी साइड चलते हैं अभी। तो यहाँ पर देखिए हमने तकरीबन एक कप दूध लिया है, फुल फैट हमने दूध लिया है यहाँ पर। तो रेस्टोरेंट में बिल्कुल इसी तरह से दूध को बॉईल किया जाता है। मीडियम साइज़ के हमने एक प्याज लिए और एक मीडियम साइज़ का हमने तेज़ पत्ता लिया है। ये तीनों ही इंग्रेडिएंट का बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा दूध में। हम इस पर स्टिक कर देंगे लौंग। हमने तीन लौंग लिए। तो प्याज और तेज़ पत्ता लौंग को अभी हम डाल देंगे दूध में और दूध में डाल के तकरीबन हम इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे चार से पाँच मिनट। तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाएगा दूध में। फिर उसके बाद में दूध को हम ठंडा होने देंगे और फिर वाइट सॉस बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए दूध अच्छे से बॉईल हो गया है और बॉईल आने के बाद में हमने तीन से चार मिनट और अच्छे से बॉईल कर लिया है दूध को। तो इन तीनों ही इंग्रेडिएंट का बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आ गया है। तो अभी हम इन्हें निकाल देंगे, प्याज, तेज़पत्ता और लौंग को। दूध को अभी हम ठंडा होने देंगे। तो दूध को ठंडा होने देंगे। और यहाँ पर देखिए हमने पास्ते को बॉईल करने रखा था, पास्ता भी अच्छे से बॉईल हो गया इसमें। तो सारा पास्ता हम पानी से निकाल लेंगे। आप चाहें तो पानी ड्रेन भी कर सकते हैं।
और पास्ता एकदम से अच्छा बना, एक दूसरे से बिल्कुल भी नहीं चिपका है। तो अब हम चिकन की तैयारी कर लेते हैं। हमने तकरीबन इसमें टू टेबल स्पून डाला है बटर। अगर आपके पास में बटर है तो ज़्यादा करके बटर का ही यूज़ कर लें, और अगर बटर नहीं है तो आप इसमें ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और हमने देखिए बोनलेस चिकन लिए, तो बोनलेस चिकन लिए हमने इसमें टू हंड्रेड ग्राम। और बोनलेस चिकन को ज़्यादा टाइम नहीं लगता है कुक होने में, चार से पाँच मिनट में अच्छे से कुक हो जाती है। तो हम जब तक अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक चिकन का कम्प्लीटली इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। तो हमने फ्लेम को यहाँ पर हाई किया है। हाई फ्लेम पे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे पहले चिकन को, फिर हम कुक होने देंगे। तो चिकन यहाँ पर कुक हो चुकी है। इसमें हम अभी आगे के इंग्रेडिएंट डालेंगे। और जैसा हमें कलर चाहिए था हल्का सा स्पॉट्स भी आ गए चिकन पे। अब इसमें हम डाल देंगे half table spoon black pepper powder डाल देंगे। और इसके बाद में हम डालेंगे इसमें शिमला मिर्च। और शिमला मिर्च को हमने लॉन्ग पीसेस में कट किया है। इसके अंदर के जितने भी सीड्स वगैरह थे हमने सब निकाल दिए। अब इसमें हम क्वार्टर चम्मच डाल देंगे नमक, एक चुटकी शक्कर ऐड कर देंगे। आप बिल्कुल बेफिक्र होके इसमें शक्कर ऐड कर दें एक चुटकी, बिल्कुल भी पास्ता मीठा नहीं बनेगा। और हमने इसमें शिमला मिर्च डाली है, ग्रीन शिमला मिर्च। इसका कलर एकदम से परफेक्ट जैसा ग्रीन कलर है तो बिल्कुल वैसे ही रहेगा, इसका कलर चेंज नहीं होता है अगर हम शक्कर ऐड करते हैं तो। तो हम शिमला मिर्च को डाल के ज़्यादा देर कुक नहीं करेंगे, सिर्फ आधा मिनट हमने अच्छे से कुक कर लिया है। तो यहाँ पर देखिए शिमला मिर्च और वेजिटेबल भी हमारा कुक हो गए। और अब यहाँ पर हमने वापस से एक पैन लिया है और पैन में हम तकरीबन डाल देंगे टू टेबल स्पून बटर। यहाँ पर भी अगर आपके पास में बटर नहीं है तो आप ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा करके कोशिश करें कि आप इसमें बटर का ही यूज़ करें। और फ्लेम को हमने अभी मीडियम टू हाई किया। तो बटर को हम मेल्ट होने का इंतज़ार नहीं करेंगे, इसमें हम डाल देंगे तकरीबन टू टेबल स्पून मैदा। और मैदा डाल के हम इसे ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे या फिर इसका कलर चेंज नहीं करेंगे। हल्की सी इसमें खुशबू आने लगेगी तो फिर हम इसमें ऐड कर देंगे दूध। मैदा को यहाँ पर अगर आप ज़्यादा भून देंगे तो उससे क्या होगा, जो सॉस का कलर है वो वाइट नहीं होगा, एकदम से कलर चेंज हो जाता है। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे, नॉर्मल टेम्परेचर पे दूध है। अगर आप इसमें ज़्यादा गर्म दूध ऐड करेंगे तो उससे क्या होता है, लम्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं सॉस में। और दूध हाथ से हम डालते जाएंगे, थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करेंगे और दूसरे हाथ से एकदम फास्ट हम मिक्स करते जाएंगे।
तो तकरीबन हमने सारा दूध इसमें ऐड कर दिया है और फ्लेम को अभी हम मीडियम टू हाई कर देंगे। इसमें एक बॉईल आने का वेट कर लेंगे। तो इसमें अभी देखें बॉईल आने लगा है और जैसे हमें सॉस में थिकनेस चाहिए बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसमें हम डाल देंगे black pepper powder, half table spoon तकरीबन हम इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे। और इसके बाद में हम डालेंगे इसमें red chilli flakes half table spoon, half table spoon हम डाल देंगे इसमें ओरिगेनो। और हम इसमें नमक कम ही डालेंगे अभी, क्वार्टर चम्मच नमक ऐड करेंगे क्योंकि हमने जब पास्ता बॉईल किया है तो उस टाइम पे भी हमने पास्ते में नमक डाला है। और हमने चिकन फ्राई करी, चिकन में भी हमने नमक ऐड किया है, तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान से ही नमक डालें। तो हमने सारे इंग्रेडिएंट सॉस में ऐड कर दिए। अभी चिली फ्लेक्स और इसमें हमने ब्लैक पेपर पाउडर डाल दिया। तो अच्छे से हमने सभी इंग्रेडिएंट को मिक्स कर दिया। इसके बाद में हम डाल देंगे इसमें चिकन और शिमला मिर्च, अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमने छः से सात सेकंड अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब हम इसमें बॉईल किया हुआ पास्ता डाल देंगे। हमने मैक्रोनी पास्ता लिया है, आप चाहें तो अपनी पसंद का कोई भी पास्ते का यूज़ कर सकते हैं। और हम सारा पास्ता ट्रांसफ़र कर रहे हैं सॉस में, आप चाहें तो पास्ते के ऊपर सॉस डाल सकते हैं। और अच्छे से हम पास्ता डाल के फिर कम से कम छः से सात सेकंड इसे अच्छे से कुक कर लेंगे मिक्स करके। पास्ता डाल के ज़्यादा देर को हमें कुक कर कुक करने की ज़रूरत नहीं है, हमारा पास्ता परफेक्ट एकदम से रेडी हो गया है यहाँ पर। तो अभी हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और कम टाइम में बनने वाला पास्ता, बहुत कम इंग्रेडिएंट के साथ में हमने ये पास्ते को रेडी किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बन के पास्ता हमारा एकदम से अच्छे से रेडी हो गया है। अभी हम इस पर सर्विंग के टाइम पे थोड़ी सी हम चिकन और शिमला मिर्च डाल देंगे। तो सुपर टेस्टी और सुपर डिलीशियस पास्ते की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। दोस्तों और फैमिली के साथ सबके साथ में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आपको मेरी चिकन पास्ते की वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं आपका पास्ता कैसा बना। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।